मार्केट से हर कोई चाहता है कि उसको अच्छा रिटर्न मिले, चाहे वो 100x हो, 200x हो या 1000x, 10000x, क्योंकि मार्केट ऐसे रिटर्न भी देता है Bull Run के अंदर। और आज इसी सीरीज में हम बात करने वाले हैं 100 से लेके 200x के क्रिप्टो कॉइन्स के बारे में, यानी ऑल्ट कॉइन्स के बारे में। और ये हमने सिलेक्ट किए हैं टॉप 100 में से। टॉप 100 के कॉइन्स भी कुछ गए गुजरे कॉइन नहीं है टॉप 100 में, इसीलिए क्योंकि उनके अंदर अच्छा पैसा है। तो आज हम बात करेंगे इनमें से कुछ कॉइन 500x या 1000x का भी रिटर्न दे सकते हैं, उनके बारे में भी डिस्कस करेंगे। लेकिन 100 से 200, 100 से 200x का प्रॉफिट ये सभी कॉइन्स अगले Bull Run में दे सकते हैं, या उससे ज़्यादा भी कुछ कुछ के एक्सपेक्टेशन है। तो बात करेंगे आज हम इन ऑल्ट कॉइन्स के बारे में, लेकिन उससे पहले आज है धनतेरस और आप सभी को धनतेरस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। माँ लक्ष्मी की कृपा आप सभी पे बनी रहे और क्रिप्टो से भी आप जो है प्रॉफिट अर्न करते रहें, यही हमारी विशेज़ हैं आप सभी के लिए। और आज बात कर लेते हैं उन क्रिप्टो कॉइन्स के बारे में जो कहीं ना कहीं मार्केट के अंदर कुछ ऐसे भी क्रिप्टो हैं टॉप 100 में जिनकी हवा काफ़ी तेज चल रही है क्रिप्टो बाजार में। अब जिनकी हवा काफ़ी तेज चल रही है मीन्स जिनके डिस्कशंस हो रहे हैं, जिनकी बातें हो रही हैं, जिन्होंने जो सोए हुए थे और वो एकदम ऐसे जागे हैं कि अब उनकी बातें रुकने का नाम नहीं ले रही है। तो ऐसे सिनेरियोज भी देखने को मिलते हैं मार्केट में। तो पहला जो क्रिप्टो हमने इस इस लिस्ट में रखा है हंड्रेड से टू हंड्रेड एक्स के लिए, वो है टॉप टेन में आता है और उसका नाम है XRP ripple. XRP ripple जल्दी आपको ये वन डॉलर का बैरियर भी तोड़ता हुआ दिख सकता है। अभी चल रहा है फिफ्टी सिक्स रुपीज़ पे, यानी ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेवन पे लेवल आ चुका है। ज़ीरो पॉइंट फोर फाइव पे काफ़ी रेंज, काफ़ी टाइम रेंज चली। आपको पता है जुलाई वो महीना था जब XRP को विक्ट्री मिली थी और 100% का जंप दिखाया था इस क्रिप्टो ने, लेकिन एक डॉलर हिट नहीं कर पाया था, टच नहीं कर पाया था। तो एक डॉलर जल्दी देखेंगे, लेकिन अगले Bull Run में कुछ अच्छा दिखा सकता है हमको XRP ripple. सेकंड हमने रखा है स्टेलर यानी XLM। XRP ripple के साथ एक और कॉइन पंप हुआ था जिसका नाम था XLM। ये भी 100% जंप हुआ था और ये बड़ा अंडर वैल्यू क्रिप्टो है, टॉप 20 में आता है ये, और इसका प्राइस है दस रुपये का, यानी ज़ीरो पॉइंट वन टू डॉलर पे। तो थोड़ा इस पे भी नज़र रखिएगा अगले Bull Run के लिए। और नेक्स्ट है हेडेरा, ये है छोटा सा क्रिप्टो और इसका प्राइस है फोर रुपीज़ नाइन्टी पैसे का, यानी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव डॉलर का। और इसका जो प्राइस है आपको मे बी 500 से लेके 500 टू लेके 1000x भी जा सकता है, ठीक है। इसके एक्सपेक्टेशन हम ज़्यादा लेके चल रहे हैं क्योंकि छोटा सा है, अंडर वैल्यू है। और फोर्थ नंबर पे रखा है वी चेन, इसको भी आप हेडेरा के साथ जोड़ के देख सकते हो। वन रुपी एटी पैसे का है, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू डॉलर का, और इसके प्राइस भी हमको अच्छे खासे बूस्ट है ना, 300 से 500 एक्स भी ये बना के दे सकता है अगले Bull Run के अंदर। ये खुद की, हमारी खुद की रिसर्च है सभी कॉइन्स पे ऊपर, और आप लेने से पहले अपनी रिसर्च ज़रूर कीजिएगा, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नेक्स्ट इसके अंदर आता है कॉस्मोस, फाइव नंबर पे रखा है हमने कॉस्मोस को, 711 का प्राइस है इसका इंडियन रुपीस में। एटम की बात करूं, एक कहीं ना कहीं अच्छा ओल्ड कॉइन है, अच्छा इकोसिस्टम है इसका, और इतना ज़्यादा अभी हमने हाई देखा नहीं है इसका। तो आठ डॉलर पे करंट वैल्यू है, ये भी हमको हज़ार डॉलर या दो हज़ार डॉलर के लेवल दिखा सकता है। और ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ इसके बारे में हम अलग से डिस्कस करेंगे। बड़े एक्सपेक्टेशन है एटम से भी। और नेक्स्ट है इंजेक्टिव, वन डॉलर का कॉइन सत्रह डॉलर तक भी पहुंच गया और इसका प्राइस चल रहा है फोर्टीन फिफ्टी वन के लेवल पे, यानी सत्रह डॉलर का इसका करंट प्राइस है मार्केट के अंदर। तो सत्रह डॉलर पे चल रहा है और पच्चीस डॉलर ऑल टाइम हाई है, नया ऑल टाइम हाई की तरफ बढ़ रहा है जल्दी, और ये भी आपको हंड्रेड से लेके दो, दो सौ एक्स तक प्रॉफिट दे सकता है, ठीक है। नेक्स्ट हमने रखा है आर्बिट्रम को, एटी नाइन रुपीज़ पे कॉइन है, वन डॉलर पे वापस लेवल आ चुका है वन पॉइंट ज़ीरो डॉलर पे और ज़ीरो सेवन डॉलर पे, और लेवल आपको पता है ज़ीरो पॉइंट सेवन तक चले गए थे पिछले दो महीने में। अच्छा डंप आया जिसकी वजह से बहुत सारे लिक्विडेशन किए, बहुत सारी वेल्स को भी अच्छा खासा लॉस हुआ इस कॉइन के चलते, ठीक है। तो अब एक डॉलर पे चल रहा है, जल्दी हम दो डॉलर भी देख लेंगे, तो थोड़ा आर्बिट्रम पे भी फोकस कीजिएगा। नेक्स्ट आता है ऑप्टिमिज्म। ऑप्टिमिज्म क्या ही बात करें, इतना स्ट्रॉन्ग क्रिप्टो है, इंस्टीट्यूशंस काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हैं इस कॉइन को लेके, और वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ पे इसका करंट प्राइस है वन पॉइंट फाइव डॉलर का, इस पे भी नज़र रखिएगा, ये भी हमको अच्छे हाई दिखा सकता है, है ना। नेक्स्ट है जी आर टी कॉइन, जिसको आप द ग्राफ भी बोल सकते हो, हंड्रेड टेन रुपीज़ का ये कॉइन है और ज़ीरो पॉइंट वन थ्री डॉलर पे इसका प्राइस है। अभी सात परसेंट डाउन है, कल इसकी अनाउंसमेंट होने वाली थी, कल ही ये डाउन गया, उससे पहले पंप हुआ, गेम हुआ पंप डंप का, ठीक है। तो थोड़ा इस पे भी नज़र बना के रखिएगा। नेक्स्ट आता है इम्यूटेबल एक्स यानी I am X coin. I am X की जहां तक बात करता हूं, सेवेंटी रुपीज़ की क्रिप्टो है, सत्तर रुपये का कॉइन है, ज़ीरो पॉइंट एट फोर डॉलर पे इसका प्राइस है और अंडर वैल्यू ऑल्ट कॉइन है, ये भी हंड्रेड से दो हंड्रेड एक्स की लिस्ट में हमने रखा है। नेक्स्ट है एल्गोरेंड यानी ए एल जी ओ। एल्गोरेंड की अगर मैं बात करूं तो टेन रुपीज़ की ये क्रिप्टो है जी आर टी के साथ साथ, और इसके वैल्यू भी 0.12 डॉलर पे है। एक अच्छा खासा छोटा सा ऑल्ट कॉइन है, लेकिन इसके अंदर भी हमने काफ़ी अच्छे फ्लक्चुएशन देखे हैं, यानी वेल्स की एक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा रही है। अगर आपने नोटिस किया हो तो एल्गो पे भी नज़र रखिएगा। नेक्स्ट है EOS coin, यानी 57 रुपीज़ की क्रिप्टो है और 0.69 डॉलर पे इसका करंट प्राइस है, तो ये भी एक अंडर वैल्यू एक डॉलर से नीचे चल रहा है। Next Synthetix network, Synthetix network की बात करें तो 212 रुपए की ये क्रिप्टो है, 212 रुपीज़ का प्राइस है, 2.5 डॉलर पे चल रहा है। और SNX आपको याद होगा इस साल की स्टार्टिंग में काफ़ी अच्छा पंप हुआ है क्वार्टर वन के अंदर। स्ट्रॉन्ग ऑल्ट कॉइन है, काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएशन इसको लेके होते हैं। नेक्स्ट है कावा, 62 रुपीज़ का कॉइन है, यानी 0.7 डॉलर। ये जितने वन डॉलर से नीचे चल रहे हैं इनके एक्सपेक्टेशन आप हाई लेके चल सकते हो। सभी की बात नहीं कर रहा हूँ, रिसर्च आप कीजिएगा, ठीक है। तो कावा पे भी नज़र रखिए। नेक्स्ट है फ्लो कॉइन, ये भी 0.6 डॉलर का कॉइन है, 53 रुपीज़ पे इसका करंट प्राइस है और ये भी काफ़ी अंडर वैल्यू क्रिप्टो है, तो इस पे भी नज़र बना के रखिएगा। नेक्स्ट आता है मीना प्रोटोकॉल, 51 रुपीज़ का कॉइन है ये भी। अभी आपने देखा 130% पंप हुआ था, अगर आपको याद हो दशहरा वाले दिन ये पूरा अच्छा खासा जंप हुआ था। तो अभी 51 पे आ चुका है फिर से 0.6 पे। जो पंप आया था दशहरे वाले दिन वो एक सिग्नल था कि कहीं ना कहीं मीना में भी दम है, तो इस पे भी नज़र रखिएगा। IOTA coin चौदह रुपये का कॉइन है, फोर्टीन रुपीज़ का, 0.17 डॉलर पे चल रहा है, इस पे भी नज़र बना के रखिएगा। नेक्स्ट सुई 44%, 44 रुपीज़ का कॉइन है और इसका आपने देखा सुई नेटवर्क की TVL काफ़ी ज़्यादा सर्ज हुई है पिछले कुछ महीनों में, मतलब 670% तक TVL बढ़ गया इसका, 12 मिलियन डॉलर से 100 मिलियन डॉलर करीब पहुंच गया, तो सुई पे भी नज़र रखिएगा। नेक्स्ट आता है इसके अंदर कर्व डाउ कॉइन, 46 रुपीज़ का कॉइन है, CRV, बड़ा ही डीफाई कैटेगरी का इंपॉर्टेंट कॉइन है और 0.56 डॉलर, ये भी एक डॉलर से नीचे अंडर वैल्यू। नेक्स्ट आता है क्लेटिन। क्लेटिन की अगर बात करूं, ग्यारह रुपए की क्रिप्टो ये भी और 0.14 डॉलर पे इसका प्राइस है, इस पे भी नज़र रखिएगा। और लास्ट एंड फाइनल में हमने रखा है फ्रैक्स शेयर यानी FXS, इसका प्राइस थोड़ा ज़्यादा है, 6.2 डॉलर पे है, 520 रुपये की एक क्रिप्टो है ये, और इस पे भी नज़र रखिएगा। इस सारे ओल्ड कॉइन्स में कहीं ना कहीं अच्छा पोटेंशियल है, अच्छा इकोसिस्टम है इनका, स्ट्रॉन्ग इकोसिस्टम है, तभी ये टॉप 100 में रैंक करते हैं, तभी इनके अंदर अच्छा पैसा है। अब ज़रूरी ये नहीं है कि टॉप 100 के कॉइन पंप नहीं करेंगे, पंप ज़रूर करेंगे, लेकिन रिटर्न इनसे भी मिल सकता है 100x 200x, जो गिनती के, सभी नहीं करेंगे, कुछ गिनती के अच्छे जो ओल्ड कॉइन है, तो FXS पे भी नज़र रखिएगा।
I hope इस वीडियो में आप सब कुछ समझ गए होंगे और बाकी जो अपडेट रहेंगे वो नेक्स्ट वीडियो में हम कवर करेंगे। किसी भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो रिसर्च ज़रूर से ज़रूर करें और नज़र बना के रखें अगले Bull Run के लिए, क्योंकि अब ज़्यादा टाइम नहीं है Bull Run में। तो आज की इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।